दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। हरियाणा सरकार के मंत्रियों को उनका दायित्व मिल चुका है। हरियाणा सरकार के जो मंत्री नियुक्त किए गए नायब सिंह सैनी द्वारा, सरकार ने जो हरियाणा के तेरह मंत्री बनाए उनके अंदर विभागों का बंटवारा हो गया है। मैंने आपके साथ अपने पहले वीडियो में शेयर किया कि इस सरकार के अंदर नायब सिंह सैनी सबसे पावरफुल नेता, सबसे पावरफुल मुख्यमंत्री के रूप में सामने आएंगे। बड़े बड़े डिपार्टमेंट जो महत्वपूर्ण विभाग माने जाते हैं, किसी प्रकार की कंट्रोवर्सीज ना हो, इसलिए सरकार के ये बड़े पद नायब सिंह सैनी खुद संभालेंगे। एक तरह से कहें तो जनता को और हरियाणा की नौकरशाही को स्पष्ट संदेश, इसके साथ साथ भारतीय जनता पार्टी का सीधा एजेंडा कि किसी प्रकार की कंट्रोवर्सी बर्दाश्त नहीं। खैर, इस वीडियो में मैं आपके साथ जिक्र में हूं, चर्चा में हूं हरियाणा के फरीदाबाद लोकसभा क्षेत्र के एक प्रमुख बड़े गुर्जर नेता जो इस सरकार के अंदर वजीर बने, सरकार में मंत्री बने राजेश नागर, तिगांव के विधायक। और मैं आपको बताने चला हूं कि राजेश नागर गुर्जर समाज के बड़े नेता बन चुके हैं, दो बार के विधायक हैं और लगातार वैसे भी उनका ऑरा इस टाइप का है कि जिसमें कह सकते हैं कि वो एक कदावर नेता हैं। गुर्जर समाज से मंत्री बने हैं। और जब आपको बताने जा रहा हूं कि अभी तक का गुर्जर समाज का और उनको जो डिपार्टमेंट मिला है फूड एंड सप्लाई, खाद्य एवं आपूर्ति विभाग, उनका आखिर किस प्रकार का सामंजस्य है या किस प्रकार का केमिस्ट्री है गुर्जर समाज और इस डिपार्टमेंट की। खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय एक महत्वपूर्ण विभाग माना जाता है। तमाम राशनिंग राज्य की, तमाम सरकारी कार्य का एफसीआई के हों, मंडियों के हों, ये सब काम खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय के तहत आते हैं। और जो मैं आपको केमिस्ट्री बता रहा हूं गुर्जर समाज और इस डिपार्टमेंट की, फूड एंड सप्लाई डिपार्टमेंट की, हरियाणा के बड़े प्रमुख जो गुर्जर नेता रहे हैं, गजराज बहादुर नागर, चौधरी कल्याण सिंह, चौधरी महेंद्र प्रताप, ये सभी फरीदाबाद लोकसभा से ही संबंधित हैं। चौधरी गजराज बहादुर नागर जब हरियाणा वजीर हुए, मंत्री बने, जब उनको मंत्रालय मिला तो गजराज बहादुर नागर के पास भी हरियाणा के अंदर खाद्य और आपूर्ति मंत्री का कार्यभार था। वो भी हरियाणा के फूड एंड सप्लाई मिनिस्टर बने थे। डिपार्टमेंट उनके पास और भी थे, लेकिन प्रमुख मंत्रालय जो था वो खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय था। डिपार्टमेंट राजेश नागर साहब के पास भी और भी हैं, खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय है, इसके साथ साथ उनके पास प्रिंटिंग और स्टेशनरी का भी डिपार्टमेंट है और दोनों के वो स्वतंत्र प्रभार है दोनों के, यानी कि कैबिनेट और राज्य वाली कोई बात इसमें रही नहीं जाती। दोनों डिपार्टमेंट उनके पास फुल फ्लैश होंगे, खाद्य आपूर्ति और प्रिंटिंग और स्टेशनरी। तो मैं आपको बता रहा था, गजराज बहादुर नागर जब मंत्री बने थे, हरियाणा सरकार में वजीर थे और फरीदाबाद से नेता थे, बड़े नेता रहे, उनके पास भी यही डिपार्टमेंट था, खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय।
चौधरी महेंद्र प्रताप सिंह। चौधरी महेंद्र प्रताप सिंह के पास भी खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय की ज़िम्मेदारी रही। वो भी हरियाणा सरकार के फूड एंड सप्लाई मिनिस्टर रहे। हालाँकि डिपार्टमेंट उनके पास भी और रहे, लेकिन जो प्रमुख दायित्व रहा वो यही रहा। 2009 की हुड्डा सरकार के अंदर वो खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय के साथ साथ अन्य विभाग भी उनके पास थे। हरियाणा के एक और बड़े गुजर नेता स्वर्गीय चौधरी कल्याण सिंह पलवल के विधायक थे। उन्नीस सौ बयासी की सरकार में वजीर थे चौधरी भजन लाल के साथ और बाद में चौधरी बंसीलाल के साथ। बाबू कल्याण सिंह के पास भी जो डिपार्टमेंट था वो खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय था, फूड एंड सप्लाई मिनिस्टर। इसके साथ साथ बाबू कल्याण सिंह के पास जेल मंत्रालय भी था, लेकिन जो प्रमुख मंत्रालय था वो खाद्य और आपूर्ति, यानी कि गुर्जर समाज के जितने भी बड़े नेता जो सरकार के अंदर मंत्री बने, सरकार के वजीर हुए, उनके पास जो डिपार्टमेंट रहे उनमें एक प्रमुख डिपार्टमेंट, प्रमुख विभाग जो रहा वो फूड एंड सप्लाई का रहा, खाद्य और आपूर्ति नागरिक मंत्रालय का डिपार्टमेंट। और यही समानता साथ साथ मिल गई कि मैंने आपको बताया गजराज बहादुर नागर, चौधरी महेंद्र प्रताप सिंह, बाबू कल्याण सिंह और अब राजेश नागर। राजेश नागर के पास भी वही डिपार्टमेंट गया। हालाँकि चर्चाएँ पहले भी थी, जब तक मंत्रियों को विभाग नहीं मिले थे और ये बात चल रही थी कि कौन सा मंत्री कौन सा कार्यभार संभालेगा, कौन से मंत्री को कौन सा पोर्टफोलियो मिलेगा, तो बात चली थी कि राजेश नागर संभवतः खाद्य और आपूर्ति मंत्री हो सकते हैं, और वही हुआ। वैसे मैं आपको बताता चलूं कि एक बात जुड़ जाती है, मंत्रालय के लिए अगर बात चलती है कि कौन से समाज से कौन, तो कई जगह तो क्राइटेरिया फिक्स होता है। जैसे अगर आप, आप देखें तो जो दलित समाज से जुड़े हुए मैटर होते हैं उनका जो मंत्रालय मिलता है वो दलित नेता को मिलता है। अगर मेव मुस्लिम समाज के कोई मंत्री बनते रहे, हालाँकि अब तो सरकार में कोई प्रतिनिधित्व नहीं है उनका, तो उनके पास मत्स्य पालन जरूर हुआ करता था। तो ये अगर आप कहें तो कुछ समाजों के साथ जुड़ा हुआ है। जैसे मैंने आपको बताया कि गुर्जर समाज के नेताओं की बात जब चलती है तो खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय लगभग गुर्जर नेताओं के पास गया। दोस्तों एक चीज़ और है, खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय और वित्त मंत्रालय दो ऐसे मंत्रालय हैं हरियाणा के जिनके लिए ये कहा जाता है कि जो इन डिपार्टमेंट्स पर रहे, हालाँकि अभी कहना नहीं चाहिए क्योंकि अभी तो सभी की शुरुआत हुई है, लेकिन एक बात है, एक टोटका कहा जाता है कि जिनके पास भी खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय रहा या जिन नेताओं के पास में वित्त मंत्रालय रहा हरियाणा का, वो अगले चुनाव में दिक्कत ले गए। आप देखें तो खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय गजराज बहादुर नागर के पास रहा, बाबू कल्याण सिंह के पास रहा, चौधरी महेंद्र प्रताप के पास रहा, तो या तो उनका अगला चुनाव भी नहीं हुआ और या फिर वो चुनाव में शिकस्त खा गए।
हालांकि राजेश नागर लोकप्रिय नेता हैं और मैंने आपसे पहले ही कहा कि पहले दिन इस प्रकार की बातें नहीं करनी चाहिए, लेकिन कुछ बातें जुड़ी हुई होती हैं तो उन बातों को कर लिया जाता है। कुछ ऐसा ही सेम वित्त मंत्रालय का भी है दोस्तों। हरियाणा के कई वित्त मंत्री आप देख सकते हैं, आपको मैं कई नाम बता सकता हूं कि जब उनके पास वित्त मंत्रालय का कार्यभार रहा और उनको आगे विधानसभा का चुनाव का मौका नहीं मिला। श्री मनोहर लाल खट्टर को, मनोहर लाल खट्टर जी के पास में वित्त मंत्रालय भी था। हरियाणा के मुख्यमंत्री के साथ साथ वो वित्त मंत्रालय का कार्यभार भी संभाले थे और मनोहर लाल खट्टर जी सेंटर में चले गए, उनका पूरा कार्यकाल भी पूरा नहीं हुआ। इससे पहले कैप्टन साहब के पास था वित्त मंत्रालय, तो कप्तान साहब कैप्टन अभिमन्यु वो चुनाव अगला जीत नहीं पाए, उन्नीस वाला भी और फिर तीसरा चौबीस वाला भी। मांगेराम गुप्ता हरियाणा के वित्त मंत्री रहे थे तो उनके साथ भी यही हुआ हुआ। हीरानंद आर्य जी वित्त मंत्री रहे थे, उनका भी अगला चुनाव नहीं हुआ। बाबू मूलचंद जैन वित्त मंत्री रहे थे, उनका भी अगला चुनाव नहीं हुआ। प्रोफेसर संपत सिंह हरियाणा के वित्त मंत्री हुए चौधरी ओम प्रकाश चौटाला की सरकार में 2005 तक जो सरकार चली उसमें प्रोफेसर साहब प्रोफेसर संपत सिंह वित्त मंत्री थे। और उसके बाद से कहें तो वो टोटके वाली बात जो मैं कह रहा था कि प्रोफेसर संपत सिंह के लिए फिर कोई उसके बाद कोई चुनाव नहीं हुआ। उसके बाद वो कांग्रेस में भी गए, भाजपा में भी गए, तमाम जगह गए, लेकिन चुनाव कोई नहीं हुआ। इस चुनाव में भी उनकी दावेदारी थी, नलवा से टिकट मांग रहे थे, टिकट ही नहीं मिला। इससे पहले लोकसभा विधानसभा चुनाव हार भी चुके हैं, यानी कि वित्त मंत्री बनने के बाद में। मैं आपसे जो बात कर रहा था, खासकर गुर्जर समाज और खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय का, इनकी केमिस्ट्री ऐसी है कि अधिकतर गुर्जर नेता, अधिकांश गुर्जर नेता खाद्य और आपूर्ति मंत्री बनते हैं। 2014 में पहली बार टिकट मिला था राजेश नागर को भारतीय जनता पार्टी से, चुनाव हार गए थे थोड़े वोटों से। 2019 में भी विधायक बने और 2024 में भी विधायक बने। 2019 में विधायक बनने के बाद उनको कोई मंत्रालय नहीं मिला और 2024 में उनको जो पहली शपथ हुई मुख्यमंत्री की और उनके साथ ही राजेश नागर भी मंत्री बन गए। खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय उनको मिला है, साथ साथ प्रिंटिंग और स्टेशनरी मिनिस्टर भी होंगे। तो राजेश नागर तिगांव के जो विधायक जिनको कि फूड एंड सप्लाई का महत्वपूर्ण डिपार्टमेंट मिला है, एक तो उनके साथ जो गुर्जर समाज वाली बात वो पूरी हुई और दूसरी हम चाहेंगे कि वो दूसरी पूरी ना हो। Desh Rojana परिवार भी और हम भी चाहते हैं कि राजेश नागर अच्छी अपने डिपार्टमेंट को संभाले और अच्छा कार्य हो। आप हमारी बात से कितना सहमत हैं कि अभी तक जो मैंने बताया आपको गुर्जर नेताओं के बारे में और खाद्य और आपूर्ति मंत्रालय की जो केमिस्ट्री के बारे में, आप उससे कितना सहमत हैं कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।